यह पारी जो है जीवन भर याद रहेगा। भारत को जीत दिलाने के बाद Rishabh Pant ने बताई अपनी शतकीय पारी की स्ट्रेटजी। तीसरे वनडे मुकाबले के साथ भारत बना इंग्लैंड दौरे का जो है अंत हो चुका है। Rishabh Pant की नाबाद शतकीय पारी के बदौलत टीम इंडिया ने निर्णायक मुकाबले में जीत दर्ज हासिल की। तीसरे और आखिरी वनडे में भारत को पाँच विकेट से जीत हासिल हुई। Rishabh Pant ने मैच में एक सौ जो है पच्चीस रनों का अहम योगदान दिया। Pant को अपनी इस विस्फोटक बल्लेबाजी के लिए प्लेयर ऑफ द मैच का जो है खिताब दिया गया। आइए जानते हैं कि खास अवार्ड से नवाजे जाने के बाद Rishabh Pant ने क्या कहा। उम्मीद है कि मुझे यह पारी जीवन भर याद रहेगी। जब मैं बल्लेबाजी कर रहा था तब मैं एक गेंद पर ध्यान केंद्रित कर रहा था। जब आपकी टीम दबाव में होती है, मैं उस पर आप ऐसी बल्लेबाजी करते हैं तो वह पल जो है हमेशा शानदार होता है और मैं कुछ ऐसा करने की ख्वाहिश रखता हूँ। मैं हमेशा इंग्लैंड में खेलना पसंद करता हूँ, साथ ही माहौल और स्थिति का भी आनंद लेता हूँ। Rishabh Pant ने इंग्लैंड के गेंदबाजों को जमकर जो है तारीफ किया। उन्होंने कहा कि जितना अधिक आप खेलते हैं उतना ही अधिक अनुभव प्राप्त करते हैं। गेंदबाजों से जो कुछ छीनने के लिए नहीं, बल्लेबाजी करने के लिए एक अच्छा विकेट था और गेंदबाजों ने उन्होंने प्रतिबंध करने के लिए एक सराहनीय काम किया है। वह न केवल आज नहीं बल्कि पूरे सीरीज में शानदार थे।